जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम जानेंगे कि जैसे कि माता का निवारण मंत्र कोई अगर जाप करता है और उस मंत्र का जाप करने का उनको क्या-क्या फल मिलता है और किस तरह से जो है निवारण मंत्र की शुरुआत करनी चाहिए या करना चाहिए, क्या-क्या आपको लाभ होते हैं। तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे और मेरी माँ जगत जननी माँ भवानी अम्ब के कृपा आपके घर में अन्नपूर्ण रूप में वास करे। जिसका था तुम्हें इंतजार वो घड़ी आ गई। क्यों? माँ के निवारण मंत्र के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा, जो कि इतना अपने आप में एक स्वयं शक्तिशाली मंत्र है, जो जब यह मंत्र जिस भी घर के अंदर उदय होता है या जिस भी घर के अंदर वाचा जाता है, वहाँ माँ की भरपूर कृपा रहती है और श्री बालाजी महाराज, हनुमान जी महाराज और श्री भैरव बाबा की भी कृपा रहती है। माँ के नवार्ण मंत्र से आपको क्या-क्या लाभ होता है। अगर हम कंटिन्यू माँ का नवार्ण मंत्र का जाप करते हैं तो आपके घर में किस-किस तकलीफों से आपको छुटकारा प्राप्त हो सकता है। माँ के नवार्ण मंत्र को नवार्ण मंत्र क्यों कहा जाता है? पहली बात तो नवार्ण मंत्र जो है नव दुर्गा का मंत्र है। यह नव दुर्गा की कृपा से ही प्राप्त हुआ है। इस मंत्र का कंटिन्यू जाप करने से हमारे इसका जो मैं आपको सच्चा ही अनुभव बताऊंगा, क्योंकि ओम एम हीम क्लीम चामुंडाय विच्चे, ओम शंकर भगवान जो कि जगत के संहार करता है, इस संसार के मालिक हैं, और ओम अपने आराध्य गुरुदेव के लिए भी होता है। और सबसे बड़ी ओम एम, एम सरस्वती का बीज मंत्र है। इस एम मंत्र से आपके कंठ में वाणी का प्रभाव होता है, आपके प्रति वाणी जो है एक प्रभावशाली निकलती है जब आप इस एम माँ के बीज मंत्र का जाप करते हो। ओम एम हीम, हीम जो है माँ लक्ष्मी का बीज मंत्र है। माँ लक्ष्मी की कृपा जिस घर में होती है वहाँ धन धान्य की भरपूर कृपा रहती है। वहाँ पर कभी भी धन की कमी नहीं होती, संसारिक सुख की सुविधाओं की अपने आप ही उपलब्ध होने लग जाते हैं। और क्लीम, क्लीम जो है जो माँ काली का मंत्र है, जो कि शंकर भगवान की अर्धांगिनी है। आपको पता है कि जब माँ काली अपने भयंकर रूप में आती है तो दुष्टों का नाश करती है। जिस भी घर के अंदर करा कराई, ओपरी, उचाटन, मारसन, तंत्र, अघोर, चंडी, काली विद्याएं, यहाँ तक कि जितनी भी विद्याएं जो उत्पन्न होती हैं, माँ काली के आगे कोई भी विद्या जो है खड़ी नहीं होती है, क्योंकि माँ जो है सर्वव्यापी है। और ओम एम ह्रीम क्लीम चमुंडाए, चमुंडाए जो है माँ दुर्गा का जो है स्वरूप है, माँ दुर्गा का एक मंत्र है ये ओम एम ह्रीम क्लीम चमुंडाए। और जो विच्चे नमः, हमारे अंदर जो अंतर आत्मा में जो हमारे बस जाए, ओम एम ह्रीम क्लीम चमुंडाए विच्चे जो ये मंत्र है हमारे अंतर मन में समा जाए, हमारे अंतर मन के अंदर जब ये मंत्र का गुणगान चलने लग जाता है तो इसकी अद्भुत अनुभव है, इसकी अद्भुत कृपा है।
देखिए
इस मंत्र का जाप करने वाला व्यक्ति कभी भी परेशान नहीं रहता। इस मंत्र का जाप करने वाले व्यक्ति के ऊपर कभी अकाल मृत्यु नहीं आती, उसके परिवार के ऊपर कष्ट नहीं आता। माँ की अपरंपार कृपा उस बच्चे के ऊपर होने लग जाती है। माँ की अद्भुत कृपा उस बच्चे के साथ हमेशा चलने लग जाती है। शंकर भगवान की कृपा साथ में चलती है, नव दुर्गों की कृपा साथ में चलती है, दस महाविद्याओं की कृपा आपके साथ चलने लग जाती है। जब माँ के नवार्ण मंत्र के अंदर समस्त शक्तियों का वास है, नौ देवियों के मंत्र का वास है, नव दुर्गा के मंत्र का वास है, इस नवार्ण मंत्र मात्र से ही एक ये ब्रह्मास्त्र की तरह भी आप इसको प्रयोग कर सकते हो। जब बच्चा भूख से प्यासा होता है, संसारिक सुखों से, असुविधाओं से जब उसके पास वंचित होता है, अपनी माँ की शरण में जाता है कि हे माँ, मैं बहुत दुखी हो चुका हूं, इस संसार से परेशान हूं, और तब आप अगर माँ इस नवार्ण मंत्र का जाप करने लग जाते हो, आपके अंदर की भावना अपने आप ही उत्पन्न होने लग जाती है माँ के मंत्र से। इस मंत्र की, इसका खुद का अनुभव है हमारे पास। क्यों? क्योंकि हम कंटिन्यू इस मंत्र का भी जाप करते हैं। और जब इस मंत्र का आप जाप करने लग जाते हो, आप यकीन मानिए इस मंत्र के अंदर अपरंपार कृपा है, अपरंपार कृपा। संसारिक और ग्रस्त जीवन के अंदर इस मंत्र का जाप हमेशा करना चाहिए। जो व्यक्ति अगर आप तक आप माँ के नवार्ण मंत्र का जाप नहीं कर रहे हो तो इस मंत्र का जाप कंटिन्यू कीजिए। जैसा कि आपको पता है कि 30 तारीख को गुप्त नवरात्रि आ रही है, तो 9 दिनों में इस मंत्र को कब उठाना चाहिए? यही समय ऐसा होता है जब इस मंत्र का जाप किया जाता है।
इस मंत्र के जाप के अंदर अद्भुत शक्तियों का वास छुपा है जो हमें दिखाई नहीं दे रही है, लेकिन क्यों? हमें संसार में प्रसिद्ध होने के लिए क्या चाहिए? माँ की कृपाएं चाहिए। और माँ की कृपा जब साथ चलती है ना, तो जो माया है वो भी तो माँ ही है, जो करुणामयी है वो भी माँ ही है, जो ममतामयी है वो भी माँ ही है, जो भगवान विष्णु की निंद्रा में मोह निंद्रा है वो भी माँ ही है। इस संसार की जगत की पालनहार ही माँ है। और इस मंत्र से आपके ऊपर माँ की समस्त नौ देवियों की कृपा होती है। साथ में जब माँ के दस महाविद्याएं हैं, जिससे मारन, मोहन, स्तंभन, उच्चाटन इस प्रकार के प्रयोग जो होते हैं वो भी कहीं ना कहीं इस मंत्र से ही उत्पन्न होते हैं। दुर्गा सप्तशती के अंदर भी इसका प्रयोग बताया गया है, बहुत ही गहरा अध्ययन दिया गया है। इसका प्रयोग करने से आपके घर में अपार कृपा उत्पन्न होने लग जाएगी, आपके घर के अंदर सुख शांति होने लग जाएगी। कोई दुष्ट व्यक्ति अगर आपके परिवार की तरफ नजरें उठाकर भी देखता है तो माँ क्लीम मंत्र से उसका अपने आप ही स्तंभन होने लग जाएगा। अपने आप ही आपके परिवार के ऊपर किसी भी प्रकार की आपदा नहीं रहेगी। भैरव बाबा की भरपूर कृपा रहेगी, हनुमान जी महाराज की भी भरपूर कृपा रहेगी। माँ के नवान मंत्रों में नव दुर्गा की शक्ति और दस महाविद्याओं की शक्ति का वास है। इस मंत्र का जाप आप, अगर आप नहीं कर रहे हो तो इस नवरात्रि से आप उठा लीजिए और कंटिन्यू माँ के नवार्ण मंत्र का जाप कीजिए और फिर देखिए इस मंत्र के जाप करने से आपको जो चीज अब तक नहीं प्राप्त हुई वो भी प्राप्त होने लग जाएगी। तो मैं इस मंत्र का कम से कम आपको सवा पांच लाख बार मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए। सवा पांच लाख बार अगर इस मंत्र को आप पकड़ लेते हो तो ये लगा लीजिए आप कोई भी अगर नवरात्रि के नौ दिनों के अंदर भी आप करते हो तो बहुत ही ज्यादा उत्तम है, नहीं तो रेगुलर इस मंत्र का जाप कीजिए। रेगुलर कंटिन्यू कंटिन्यू इस मंत्र का जाप करने लग जाओगे, आपके शरीर के अंदर अद्भुत शक्तियों का वास होने लग जाएगा। आपको स्वयं महसूस होगा कि आपके ऊपर मां की भरपूर कृपा हो रही है। तो बोलिए जय माता की, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे। जय माता की।